हेई कोरेंज अगे व्यूवर्स दिस इस में कब अंसल और आज अमात करने वाले हैं टरनल अपके आपिसोड 16 दी सो लेट्स किट स्टार्टेट यहां गोस्ट्राइब के आर्टिक लैंड में डियोवान बंदा होता है यहां जी उसे देखकर हैरान हो जाती है डियोवान पूछता है तो मैं लीजिंग ने मुझसे मारने के लिए बेजाए यहां जी उसे गली लगा की कहती है मैं तुम्हें यहां से बाहर निकालना चाहती हो यहां लीजिंग और श्वान्यू एक साथ सोते हैं जैसे ही लीजिंग श्वान्यू को अपने पास दिखता है वो उटकर कहता है 70,000 एर्स बीद गए है तुम कहां हूँ श्वान्यू कहती है फिर से आईयन 70,000 एर्स हो गए है तुम अभी भी उस सेलस्टियर इमोडल की बारे में सोच रहे हो लीजिंग कहता है तो क्या 3000 औरत है मेरे हरम में पट उसके बराबर एक भी नहीं श्वान ने वो गुस्सागर की कहती है तुम्हें आईयन ने किया गया है उसने बस तुमारा यूज किया जब मोईवान मरा वो तुमारे प्यार को यूज करके सोल्जेट तुमसे लेना चाती थी लीजिंग पिना कही चला जाता है जसी वो बहार आता है उसे आर्टिक लैंड का एक सोल्जर इंफर्म करता है कि प्रिंसेज यान जी लीवान को भगा के ले गई उनके पास मिलिटरी सील थी इसलीव मैं उन्हें रोप नहीं पाया बस मैं आपको रिपोर्ट देने आया हूँ लीजिंग शौको कर कहता है मिलिटरी सील वो तो मेरे तब ही वो वापस श्वान्यू के पाथ जाकर कहता है तुमने मिली मिलिटरी सील शौन्यू कहती है उसने मांगी थी लीजिंग कहता है इतनी इंपॉर्टेंट चीज तुमने उसे दी दी उसने तुमसे मांगी पता है तुम्हें वो लीवान को वहां से ली गई शौन्यू कहती है तुम उससे सबसे ज़ादा प्यार करते थे तो वो तुम्हें हट कभी नहीं करना चाहेगी दीजिंग कहता है लीवान की मदर मर्मिट क्लान से है वो चांकसी ज़रूर गया होगा अगर मर्मिट ने वाट शीर दी और गोस्ट्राइब इन समय फसा मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा वो से चांटा मार के खिरा कर सोलजर को बुला कर कहता है प्रिंसेज ने लीवान को छोड़ा लिया और वो चांकसी की तरफ जा रहे होंगे जाकर उस क्रिमिनल को अरेस्ट करो सोलजर एगरी करता है दीजिंग कहता है कि मैटर बाहर नहीं जाना चाहिए ना इन हाबन्स में किसी को भी ये बात पता नहीं चाहिए सब कुछ सीक्रिट में करो यहाँ यह हुआ सूसू के पाज आने का सोचता है तब ही रियांस्वाम भाग कर राकर बताता है सूजिन चैनरल्स को टी सर्फ कर रही है वो अभी नहीं आईए तुम जाओ यह हुआ गार्ड्स को अंदर बिलाकर कहता है मेरी बिना परमिशन के कोई भी आना नहीं चाहिए बाहर जगरी करते हैं रात में सूजिन यह हुआ के क्वार्टर के बाहर आती है गार्ड्स उसे बाहर रुपते हैं उचिन अंदर जाने को कहती है उठोल Casey कहती है उन्हार ने किसी को भी अंदर आने के लिए मना किया है उचिन बाहर से अवास लगाती है मुटे आपसे मिलना है है वेशन य्टर्श्फन टेंशन में होता है बाहर से fif फिर ले अवास लगाती है अंदर ल्यांग सोंग सोचता है सूजिन तो टी सर्फ करने गई थी वो एकदम से यहां कैसी आ गई क्या करूँ अगर मैंने कुछ भी रिस्पॉंट नहीं किया तो उसे शक हो जाएगा वोगा सब कुछ हैविल ने लॉट को बता देगी फिर हम तो गए उसे ही सामने कैंडल लिखती है सूजिन अंदर जाने की कोशिश करती है पर कार्ड उसे रोकती है सूजिन कहती है इस हाइनेस रिती जल्दी नहीं सोती क्योंकि तब्बत तो खराब नहीं और क्या हमें किसी को बुला कर उनका चेकप तो नहीं कराना होगा गाड उसे जाने को कहती है पर सूजिन कहती है तुमनों को अजीम नहीं लगता अगर हाइनस मुझसे मिलना नहीं चाती है तो वो कोई रिस्पॉंस तो करते तब एकदम से अंदर रूम में अंदेरा हो जाता है कार्ड कहती है हाइनस देखा अपने उर्हाने कैंडल भी बुझा दे मतलब वो अभी रेस्क कर रहे होंगे शिन्यू भी एगरी करकी कहती है आप तो हाइनस को जानती है न अगर उन्हें किसी से बात नहीं करनी तो वो किसी से भी पूरे दिन कुछ भी नहीं कहती है उर्हाने अप कैंडल भी बुझा दी तो मतलब होनी चाते कि आप उने डिस्टप करी सुजिन गार्ट को कहती है हाइनस का ख्या लगना लापरवाई बिल्कुल मत करना गार्ट जैकरी कहते हैं सुजिन दुख में चली जाती है अंदल यांग्सों कहता है ये लॉंग टर्म सिल्यूशन तो है नहीं ऐसा क्राउंड प्रिंस ओफ चैलिस्टियल ट्राइब अगर यहुआ अपने आपको हर रोज कमरे में ऐसे बंद करेगा तो कभी ने कभी वो पकड़ाई जाएगा फाइनली यहुआ मोटर्म में सूसू के पास पहुंस आए वो पूरे घर में उसे डूनता है बट वो उसे कहीं नहीं वलती वो कहता है कहां गई होगी वो जंगल में पायशान बोव एन एरो के साथ यहुआ का इंतजार करते करते सोचाती है यहुआ सब देखकर उसके करीब बरता है उसकी अवाज से पायशान उठती है वो यहुआ को देखकर रूती हुई उसके पास बागकर उसके गले लगकर खूब रोकर कहती है यहुआ यहुआ कहता है मैं वापस आ गया यह हुआ कहता है कुछ important करने गया था भावखन बुच्ती है ऐसा क्या important आ कि तुम मुझे बिना बताए जले गए यह हुआ बुना मानता है भाले बून कहते है तुम मुझे सब अच्छा है पड़ तुम मुझे कुछ भी नहीं बताते नहीं तो मुझे लगेगा कि मैं तुमारी भाइफ नहीं हूँ यह हुआ उसके आशू पोसता है पाशन कहती है देखो तो तुम अभी भी कुछ नहीं कहा रहे हो तुम कम बोलते हो इसलिए मैं अब गुस्टा भी नहीं हो सकती तुम क्या मुझे मुझे मनाओगी भी नहीं य वह कहता है गलती मेरी है पाया शान-हाजद की कहती है तुम पूरिता शाल सिख आया अप ते और अब तुम कहरेऊ गलती है पूरे दुनिया मेंसे तुम ही एक Què-से इनसान हो यह हुआ हसता है पाया शान उसे पकड़के पूšती है तुमारे लगी है क्या? ये हुआ मना करके कहता है इस दुनिया में सिफ कुछी लोग है जो मुझे हर्ट कर सकते है पाशन कहते ही है चूटे गई के ये हुआ पुस्ते क्यों पाशन कहते है चाम मैं तुमसे पहली बार मिले तुमारे बहुत खून निकल रहा था ये हुआ कहता है वो एक्सेप्शन था वो उसे गले लगा लेता है बाद में दोनों सूते है ये हुआ कहता है सू सू अब मुझे चलना होगा जैसे ही बुझाता है पाशन बुस्ते तुम फिर जा रहे हो इस पर कितने दिन के लिए जा रहे हो आदे साल तुमसे अलग होने के बाद, जब मैं तुमसे दुबारा मिली, मैं बहुत कुछ हुई, और अब कुछ साल मैं तुम्हें देख भी नहीं पाऊंगी, कोई बात नहीं, वैसे भी दो साल की बात है, मैं वेट कर लूँगी, तुम चले जाओ, यह वगाता है, मुझे त मैं पहले मैं इस माउटिन में के लिए रहती थी, मैंने पहले कभी नी सुचा था, बट अब हम मैरेड है, मुझे आप और बेट मत कराओ, वो रोते हैं कहती है, अगर मैं और बेट करूंगी, तुम गुस्सा हो जाओंगी, मुझे उस दिन बहुत डर लगेगा, जब तुम जखमी होकर कहीं रहोगे, तब मैं क्या करूंगी बताओ, यह वह पुस्तर सूसू, अगर मेरे पास कुछ भी नहों, क्या तुम तब भी मेरे साथ रहोगी, बायशान मुस्कुलाते हो कहती है, तुमारी तलवार के लावा वैसे भी तुमारे पास कुछ है भी ने, और मैं लोटने का वेट करना, तबही वो गायव हो जाता है, बायशान उसे ढूलती है और अवास लगाती है, यह हुआ जाचुका होता है, यहाँ लियंग जोंग वेट करता है, तबही यह हुआ आता है, लियंग जो कहता है तुम इतनी जल्सी आ गए, अभी पूरी रात बाकी है कुछ घंटे बचे हैं, तुम वहां मॉटल रेम में कुछ वहीन है, उसके साथ बिता के लौट सकते थे, मैंने अभी ही सूजिन को बगाया है, और तुम अभी ही आ गए, यह वह कहता है, यह सैलिस्टी लेंड है, अगर उन्हें पता चल गया कि मैं अपने मैजिक से गायब हो गया, चीज़ें और कॉंप्लिकेटेड हो जाएंगी, यहां चौंग एगरी करकी हैं, रहस कर लो, हमें कल जनरल से भी मिलना है, दूसरे दिन जनरल सो सूजिन, उनके एंसिस्टिर को वर्शिप करते हैं, साइड में ल्यांग सों होता है, तुम अपने मरने का ड्रामा यहां कहता है, मैंने पूरी राज सोचा, सब यह आप्शन सोचने के बाद, मुझे यही डेंजरस आप्शन पसंद आया, और यही पर्मनेट आप्शन भी है, अगर मुझे सूसू की साथ रहना है, तो मुझे इमोर्टल को ट्रिक करके, यह यकिन दिलाना हुआ कि मैं मर इससे ही मैं उसकी सिंदिकी बचा सकता हूँ, और हमारी हैपी एंडिंग भी होगी, यहां सोच कहता है, हैविली लॉट को लू बनना असान नहीं है, यहां कहता है, तब ही बहुत दोगो की सामने मुझे ड्रामा करना होगा, ताकि हैविली लॉट को भी कोई डाउट ना र नहीं हो, तुम सेलिस्ट्रा राइब के क्राउट प्रिंस हो, अगर तुमने अपनी डेट का ड्रामा किया, इसका मतलब तुम ट्राइब को छोड़े हो, यहां कहता है, मैं क्राउट प्रिंस हो, बट उसका हस्बिन भी, अगर सेलिस्ट्रा राइब यह हुआ को को देगा, तो कोई और Crown Prince की जगा ले सकता है। अगर मैं अपि यह situation से नहीं बचा, तो कोई उसकी existence का पता लगा लेगा। और जब वह होगा, Heavy Lord उसे असानी से छोड़ेंगे नहीं। Yang Song कहता है, ऐसा लगता है कि यह तुम्हारा कुछ टाइंग के लिए जाना ही होगा, यही आखरी काम होगा जो मैं heavily Lord के लिए करूँगा। और as a Crown Prince of Celestial Tribe, Sujin और General अपनी वर्शिप कम्प्रीट करके यह हुआ के पास पहुशते हैं। Yang Song कहता है, General, मैं आप से 70,000 येर्स के बाद मिल रहा हूँ। जनरल कहता है, थर्ड प्रिंस आप तब से ये अच्छा कर रहे होंगे। Yang Song Agree करता है, General लिये हुआ को ग्रीग करते हों कहता है। हमने एक्स्पेक्ट नहीं किया था कि आप सूजिन के साथ यह वर्शिप के लिए आएंगे। और हम जैसे जनरल से भी मिलेंगे, ये तो सर्प्राइज हो गया। ये हुआ कहता है, आप सभी मुझसे बढ़े हैं, और ये सेलस्टिल पैलेस नहीं है, तो एटिकेट फॉलो करने की कोई ज़रते हैं। हविरे रॉट मुझे बस आप लोगों की करीब लाना चाते थे, इसलिए आज के लिए, मैं कोई क्राउन प्रिंस नहीं हूँ, मैं आप सभी को अंकल खायकर पुलाऊंगा। सभी एक दूसरे को ग्रीट करते हैं, जानल करता है, आप डरिक बात करते हैं। ये सब मरमेड क्लाइन के लिए हैं ना, मैंने सुरा मरमेड क्लाइन के सुपोर्टर गोस्ट राइब में है, इसलिए सब परेशान है कि कहीं वो लोग फिर से दुबारा वार न चेर दें। ये हुआ एगरी करके कहता है, चलिए हम खाकर बात करते हैं। जनरल कहता है, चलिए हम गद्दारों की बात एक साथ करते हैं। बात में सभी एक दूसरे को डोस्ट देते हैं। एक जनरल ये हुआ से कहता है, मैंने हमेशा सु सुना, आप गॉड आफ वार मोयवान की तरह दिखते हो। अब तो मैंने देख लिया, तो मैं मान किया। जब मैंने पहले आपको देखा, मुझे लगा कि मोयवान वापस आ गए है। दूसरे जनरल रोकते हुए कहता है, हाइनेस वो है, जो 20,000 ये मोटल बन गए, ये सैलिस्ट्रेन ट्राइब में बहुत रह रहे है। एक और जनरल एगरी करते हुए कहता है, बले ही मोयवान, 25 योज मैं हाई इमोर्टल बने है, बट हाइनेस का अलगी लेबल है, सभी हसी मजाग करते हुए, मोयवान और ये हुआ की बाते करते हैं। मोयवान को फॉलो किया, पीस और वान के टाइम, आप लोगों के पास आउटस्टेंडिंग मिलिटरी एक्स्पीरियंस है, बट दुनिया में आप चानती है, तो मोयवान ऐसे ही नहीं गए, क्या आप अब भी दुनिया को बचाने के लिए तयार हैं। हमारी फ्रेंट्शिप ऐसी ही है, यह हुआ कहता है भले ही हमारी फ्रेंट्शिप ऐसी है, बट आपका मन उससे बहुत दूर हो गया है। आप सभी मेरे बड़े हैं, अगर मैंने कुछ गलत कह दिया हूँ, तो उसे नज़र अंदास करें। आपने तो इसे बहुत सीरियस ही बना दिया, हम सभी बुड़े होने लग गया है, पुरानी बाते बूलने भी लगया है। यह हुआ, भी एगरी करते हों कहता है, मैं भी यही पुरानी बाते मानता हूँ। पहला जानरल कहता है, हम सभी कम मन, ना इन हाविंज की ररफ है। जब पहले इकोस्ट्राइब और सेलिस्ट्राइब में वार हुई। हम फ्रंट राइन पे खड़े थे। दुनिया को बज़ाने के लिए, पूरे सूजन क्लाइन ने खुद को सेक्रिफाइस कर लिया था। आपने तो सब सुनाई होगा, यह हुआ, एगरी करके कहता है, यह बात तो मेरे दिल में भी है। वो उटकर कहता है, सेलिस्ट्रे ट्राइम ने बढ़े 70,000 यह पहले वार को चीट दिया, पट उसकी हमें बहुत बड़ी कीमत चुकाने पड़ी थी, सूजे ने रही और भी 2,000 क्लाइन की लोग मरें, और आपके हादे से जादर यांग अर्डिल्स भी मरें, और अंकल आप सभी को याद है, एक जनरल कहता है, अफकॉस, दुनिया के लिए, यह हुआ, एग्री करके कहता है, बहले ही वो Heavenly Father की बेटे, और God of War थे, हो यह और ने अपनी जिंदी की बेल ओपी इस टैंपरल को सील करने में लगा दे, उन्होंने यह सब इस लैंड और 100 of 1000 of immortal के लिए किय आप, हमें चाहता हूं कि मरमेट लैंड भी सरेंडर कर दे, उसी रीजन के लिए, हमारे लोगों को लैंड के लिए, वे आपसे रिक्वेस करता हूं कि आप अपनी मर्जी से, अपने टूप्स हमें दे दे, ताकि मैं मरमेट लग लूँ, और पूरी दुनिया में शांती फि आपसे लिए, तबी ही हुआ, सूजिन की तरफ देखता है, सूजिन सब समस्तियों कहती है, जो हाइनेस ने कहा है, उससे मुझे मेरे फादर के साथ, अपने ट्लैन की याद आ गई, मैं आप सभी से कहना चाहते हो, कि आप सभी न भूले, कि मेरे पैरेंस के साथ, मेरे क्लै सेलिस्टन ट्राइब और दुनिया को बचाने के लिए, सेवेंटी थाउजन येल्स पहले सेक्रिपाइस किया, जो हो गया, सो हो गया, आप सभी बाते बूल कर हाइनेस की साथ, दुनिया फिर बचाएं, इससे मेरे फादर शांती में रहेंगे, को टोस्ट देती है, सभी ज मेरे के अंदर वार के लिए जाऊंगा, मैं आपको टोस्ट देकर कहता हूं कि लडाई में, मैं सबसे आगे, फ्रंट लाइन में रहूंगा, सबे जनरल टोस्ट देकर एगरी करते हुए कहते हैं, हम प्लेज रहेंगे, कि हम आपको जरूर फॉलो करेंगे, बात में ये इतनी परिशानी खड़े के क्यों कर रहा है, ये हुआ एगरी करके कहता है, चांक सी का लीडर, अच्छा नहीं है, उसकी वीक परस्नालिटी है, तो इसलिए मरमेड लाइग, अपनी बार बढ़ाने के लिए, ये डिजास्टर कर रहा है, जनरल एगरी करते हुए कहता है, व उटर केंग और चंगसी बार बार सेकंड़् प्रिन्स और वर्टर केंग वेस्टी से हल्प मांग रहे है, सेकंड़् प्रिन्स मोईवार की ठेले थे, जबसे उन्होंने कुनल मॉंटिन छोड़ा, वो सीयरो मोईवान को, तब से डून रहे है, जब भी चंगसी में उनके बारे में सुना था जनरिल कहता है मैंने सुना वाटर किंग और चांग से अपने बेटी की शादी मोमेट लैंड से कराना चाते हैं ताकि शांती बनी रहे अब अगर आप वार करेंगे तो वाटर किंग परिशानी में ना आ जाए मुझे लगता है कि अगर आप वहाँ लेकर भी जाए तो वहाँ वाटर किंग मोमेट लैंड की तरफ से ना बोले इससे आप ही पुरे बनोगे यह वह कहता है वार होने से पहले मुझे वाटर किंग से मिलना होगा जैनरल ग्रीट करके चला चाता है बाद में यह हुआ सूसू से कॉपर वायर में बात करता है पै नराज हो पैशन कहती है मैं अपनी बर्ट के साथ केल ली थी मुझे तुम से नहीं लर्णा यह हो घरता है रहा पैशन कहते है मैं सूच ले थी कि अगर मेरे पास बिना बच्चे के जिन्दगी पीसफुल और क्वाइट बीटती है। यह वो पुस्त है तुम्हें लड़का से यह लड़की। तुम मुझे तब पता देना है जब मैं वापस आ जाओंगा। बाइशान खुशी में एगरी करती है। नाइन हैबिन में हैबिली रॉड यह हुआ से कहता है। मैं तुमसे यही पूछने आया हूँ कि तुम्हारी उस मीटिंग में क्या हुआ। और जैनरल की क्या सोच है मुझे चांक सी चाना होगा। वाटर क्रिंग से मिलकर चेक कर नहुआ कि जो रूमर है वो सही है भी या नह कहता है आज नहीं तो कर हमें यह situation resolve करनी होगी बट वार के जलबाजी तो नहीं यह वह कहता है आज नहीं तो कर वार तो हो नहीं है हम उन्हें रंगे हाथ पकड़ लेंगे ताकि हम जीत भी सकें यह बूद एगरी करके कहता है मैं तुम्हें चांक सी में जाने देता हूँ मत करना यह हूँ एग्री करके कहता है इसलिए मैं वहां Crown Prince यह हुआ बन की नहीं जाओंगा Heavenly Lord कहता है Undercover जाओंगी क्या यह हुआ एग्री करके कहता है भरे ही चांक सी हमारे जगे है पर Mermaid Clownे ने हमारे लिए प्रॉब्लम खड़ी करती है इसलिए मैं वहाँ जाकर पॉर्चिनिटी देखना चाता हूँ कि चांग सी वाटर किंग के सारे रिष्टे मरमेड क्लान से खतम हो जाएंगे या नहीं अगर वाटर किंग हमसे टूप्स मांगेंगे तो हम सही से वहाँ अपने टूप्स पेस दे के लेगा यह वहाँ घ्लक के तायर को कFit यह तुम ने कहा हारे तो में कर सकती हो यह वाज़िव करता है यहाँ रृणakah जेंक झांग BRE करता है और तो किस दे दिया जुन आता है उसने तुम्हें ठाने को दिया टृट का लिया इसमें बहुत सारी फूर्ट संद में सब खतम नहीं कर सकती आप एक लेना चाहोंगी क्या तुम्हें पता ही नहीं कि मैं क्या खा़ो हूं फैंग जू फूरूट खाते होई कहती है मैं सच कहो वो दीजिन को हग करते हूए कहती है मुझे आप बहुत पसंद हूँ वो हसती है दीजिन कहता है तुम मुझे नहीं बताओगी तो भी मैं जानता हूँ फैंग जू कहते हैं जब तुम फ्री होगी तुम सीमिंग से पूछे न, वो तुम ही गुमा दिगा, तो मैं अपने टाइम मेरे साथ, यह सब कामों के लिए फेस्ट नहीं करने चाहिए, जो एक बूड़ा इंसान है, फैंग जू कहते हैं, बूड़े नहीं हो, तुमारे ग्र स्टेल स्वान को लाता हूं, ताकि वो तुमें घर पहुचा देंगे, जैसे ही दीजुन जाता है, फैंग जू से पकड़ की कहती है, नई, अगर मैं वापस जाऊंगी, तो क्राउन प्रिंस की काजन, बुच में चिल लाएगी, दीजुन पूसता है, क्या वो तुम पर बा मुझे पुद्धे इजुन और उसके बीज़ पर कुसता लगता है, सिमिंग पूसता है क्या तुम्ने थर्ड प्रिंस ल्यांग संको, ऐसी डील गया, जैंग कहती है, उसके बारे में बात मत करो, यहां बात में दीजुन फैंक जु को उठाकर लेकर चाता है, तब ही एपि पूलो में और फेस्बुक पेज कुरेंज अगया अस्वल एस इंस्स्तरागेम अगाउंग और चागया, थैंक यू